नमस्कार आदाब, NewsClick के डेली राउंडअप में आपका स्वागत है। आइए नजर डालते हैं आज की सुर्खियों पर। किसान आंदोलन, देश भर से मिट्टी लेकर बॉर्डरों पर पहुँची mitti satyagrah यात्रा। लगातार बढ़ता जा रहा है बीजेपी नेताओं का बहिष्कार। केरल में तिहत्तर, तमिलनाडु में इक्यासी और बंगाल में सतहत्तर फीसदी मतदान। रोहिंग्या शरणार्थियों का सवाल, लेकिन हम जाएँगे कहाँ? और आखिर में कोरोना अपडेट, देश में 24 घंटों में रिकॉर्ड एक लाख पंद्रह हजार से अधिक नए मामले। दिल्ली की सीमाओं पर किसान आंदोलन का आज एक सौ बत्तीसवां दिन है। किसान विवादित कृषि कानूनों के खिलाफ भीषण ठंड और बेमौसम बरसात के बाद अब तेज गर्मी में भी डटे हुए हैं। कल यानी मंगलवार 6 अप्रैल को mitti satyagrah यात्रा के तहत देश के 23 राज्यों से इकट्ठा की गई मिट्टी दिल्ली के बॉर्डर पर पहुंची, जहां शहीद किसानों की याद में स्मारक बनाए जा रहे हैं। दूसरी तरफ किसानों ने आम जनता के साथ मिलकर बीजेपी और उसके सहयोगियों का घेराव और तीखा कर दिया है, जिससे कई जगहों पर बीजेपी के सांसद और विधायक बैठकों में नहीं जा पा रहे हैं। संयुक्त किसान मोर्चा ने बीजेपी के एमपी, एमएलए और नेताओं को चेतावनी दी है कि या तो वह आंदोलन का समर्थन करें या फिर सामाजिक बहिष्कार के लिए तैयार रहें। संयुक्त किसान मोर्चा के आह्वान पर सोमवार 5 अप्रैल को एफसीआई बचाओ दिवस मनाया गया। सूचनाओं के मुताबिक हुसैनगंज, पटना, नालंदा, दरभंगा, हाजीपुर, भोजपुर, जालौन उरई, पटना, मुजफ्फरपुर, उदयपुर, सीकर, झुंझुनू, सतना, हैदराबाद, आगरा, रेवाड़ी और पलवल में भी किसानों के प्रदर्शन की खबरें आई। केरल में विधानसभा चुनावों के लिए मतदाताओं में खासा उत्साह देखने को मिला। शाम सात बजे तक तिहत्तर दशमलव पाँच आठ फीसदी मतदान की खबर है। प्रदेश में कुल दो करोड़ चौहत्तर लाख मतदाता हैं। इस दौरान पूरे राज्य में लगभग शांति बनी रही। भारत निर्वाचन आयोग ने बताया कि तिहत्तर दशमलव छः नौ प्रतिशत पुरुष मतदाताओं, तिहत्तर दशमलव चार आठ फीसदी महिलाएं मतदाताएं एवं सैंतीस दशमलव तीन सात फीसदी ट्रांसजेंडर मतदाताओं ने प्रारंभिक आकलन के अनुसार मतदान किया। वहीं तमिलनाडु की बात करें तो वहां विधानसभा चुनाव के लिए कड़ी सुरक्षा के बीच शांतिपूर्ण ढंग से मतदान हुआ और शाम तक इक्यासी फीसदी मतदाताओं ने मताधिकार का इस्तेमाल किया। राज्य में सत्ता पक्ष एवं विपक्ष के कई शीर्ष नेताओं के ने मतदान किया, जिसमें अन्ना द्रमुक के के पलानीस्वामी, ओ पनीरसेल्वम, द्रमुक अध्यक्ष एम के स्टालिन भी शामिल हैं। राज्य में एक दो स्थानों से चुनाव संबंधी कुछ छिटपुट घटनाओं की सूचना मिली, हालांकि किसी बड़ी अप्रिय घटना की जानकारी नहीं मिली। वहीं पश्चिम बंगाल में विधानसभा चुनाव के लिए मंगलवार को हुए तीसरे चरण के मतदान के बीच कुछ स्थानों पर छिटपुट हिंसा एवं उम्मीदवारों पर हमले की खबर मिली। देर शाम तक इस चरण में कुल सतहत्तर दशमलव छह आठ फीसदी मतदान हुआ। दक्षिण दिल्ली के कालिंदी कुंज स्थित रोहिंग्या कैंप में पिछले कुछ समय से पुलिस द्वारा रोहिंग्या शरणार्थियों को गिरफ्तार किए जाने की खबरें आई। कुछ खबरों के मुताबिक पुलिस का कहना है कि इन लोगों के यूएनएचसीआर रेफ्यूजी कार्ड्स की तारीख समाप्त हो चुकी है। इसी बारे में हमने बात की कैंप के कैंप में रहने वाले कुछ लोगों से। आइए देखते हैं न्यूज़ क्लिक की एक खास रिपोर्ट।
हम अभी मौजूद हैं साउथ दिल्ली के मदनपुर खादर कालिंदी कुंज के पास, जहां एक रिफ्यूजी कैंप है रोहिंग्या मुसलमानों के लिए जो म्यांमार से यहां आके विस्थापित हुए। पिछले हाल के दिनों में जिस तरह से हिंदुस्तान में रोहिंग्या के नाम पे पूरी राजनीति का एक राजनीति होनी शुरू हुई है, इनको एक विलन के तौर पर पेश किया गया है और एक तरह से इसको देश के लिए खतरा के तौर पर पेश किया जा रहा है। और उसके बाद से चाहे जम्मू कश्मीर में हमने देखा जिस तरह से इनको डिटेंशन कैंपों में रख के इनको वापस भेजने की तैयारी की जा रही है, या दिल्ली में भी कुछ ऐसी घटनाएं सामने आई हैं जहां इन लोगों को वापस भेजने की तैयारी की जा रही है। सरकार का अपना पक्ष है और इन लोगों की ये किस हालत में यहाँ रहते हैं और कैसी अपनी ज़िंदगी जी रहे हैं और इस सारी घटना के बाद ये खुद को कहाँ देखते हैं या अपने भविष्य के बारे में क्या सोचते हैं, आइए इनसे बात करके समझने की कोशिश करते हैं।
जैसे कि हमारे यहाँ पे जो पचपन परिवार है, दो सौ उनहत्तर लोग जो है, इन सब के पास रिफ्यूजी कार्ड है और रिफ्यूजी कार्ड का डेट भी है। हम हर साल में, हर छः महीने, हर दो एक महीने के बाद हम पुलिस स्टेशन में सी से लेके हर जगह पे जहाँ से बोलते हैं वहीं पे हम अपना प्रूफ देते हैं। जिस दिन जिस चीज़ का ज़रूरत होता है उसी दिन हम वही देते हैं। अभी जो फ़िलहाल पिछले महीने चौबीस तारीख और इकतीस इकतीस तारीख को इकतीस तारीख को जो लेके गया, दस बंदा को उठाया टोटल। एक फैमिली में छः था, एक फैमिली में चार। इन सब के पास भी कार्ड का बिलो भी है, कार्ड भी है उनके पास। तो हमें ये समझ में नहीं आ रहा, अचानक आके इस तरह उठा के लेके जा रहे हैं, इनको कहाँ लेके जा रहे हैं, उनको किस लिए लेके जा रहे हैं, और बताया भी नहीं रहा किसी को।
कई दिनों से, एक महीना पच्चीस दिन से कम से कम यहाँ के माहौल बहुत ज़्यादा ख़राब हो रखे हैं। यहाँ पे हमारा कैंप पे सरकारी कुछ लोग आ रहे हैं, पुलिस वाले भी आ रहे हैं और भी लोग अलग अलग डिपार्टमेंट से आ रहे हैं, आके यहाँ पे पूछताछ कर रहे हैं हम लोगों से। पूछताछ करते हैं, कोई पूछताछ करते हैं तो हमारे कैंप का जो कम्युनिटी लीडर है वो लोग उनके जवाब देते हैं। जवाब से दे दिया उन्होंने, लेकिन कुछ लोग हमारे जो यहाँ पे हमारे कंचनकुंज मदनपुर खादर जो थाना है, वहाँ से कुछ पुलिस वाले आके दो तीन फैमिली को उठा के ले गए यहाँ से। कुछ फैमिली को तो बीस पच्चीस दिन पहले ले गए और एक फैमिली को चार दिन पहले ले गया। उनसे हमने सवाल किया है, जवाब पूछा है हमने उनसे, क्यों लेके जा रहे हैं आप इनको, क्या गलत काम किया इन्होंने, क्यों लेके जा रहे हैं इसको पूरा फैमिली को आप उठा के। तो उन्होंने बोला कि ये ऊपर से हमारा ऑर्डर है, इसीलिए हम उठा के ले जा रहे हैं, हमारे हाथ में कुछ नहीं है, हम उसका जवाब नहीं दे सकते।
हमारे वहाँ पहले इलेक्शन मतलब हमारे स्टेट में जो अरकान स्टेट है, रखाइन स्टेट जो कहलाते हैं, उसी में क्या हुआ, हिंदू मुसलमान दो ज़ात को वहाँ का वोट मतलब बॉर्डर नहीं, नहीं बनाया था। 2010 में एक इलेक्शन हुआ। इलेक्शन होने के बाद हमने इलेक्शन किया और हमारा हिंदू मुस्लिम दोनों ज़ात का जेल बॉर्डर आईडी नहीं है हमारे पास, तो उनका अचानक से जो एमपी मतलब खड़ा हुआ था, उन्होंने हमारे लिए वोट लिस्ट आया अचानक से जब सबने वोट दिया वहाँ पे हमारे वहाँ से एक आदमी मुसलमान जीत गया हमारे स्टेट से, इलाके से, एमपी। जब जीत गया तो मिलिट्री ने, मिलिट्री के ख़िलाफ़ वो पार्टी में था, एनएलडी में था, मिलिट्री के ख़िलाफ़ पार्टी में था, उसकी वजह से।
आंग आंग सान सूची की पार्टी थी।
हाँ, पार्टी की थे तो मारपीट शुरू कर दिया, मतलब तरह तरह की परेशानी शुरू कर दिया। वो कैसे कि हमारे यहाँ हम सबको जो डीसीबी होता है ना, डीसीबी साहब ने सबको मीटिंग में बुलाया, वहाँ पे एमएलए को, मेंबर को, चेयरमैन को, मतलब गांव की जो मुखिया है सबको मीटिंग में बताया, बुलाया। बुलाने के बाद अचानक से दो दिन नहीं हुआ कुछ, उनको कुछ बोला, उन्होंने उनको मना कर दिया, तुम लोग वहाँ जाके किसी को मत बोलना ये बात, तुम लोगों के अंदर ही रहना। अचानक से उधर हेलीकॉप्टर लेके बमबारी शुरू कर दिया। कोई सवाल भी नहीं, कोई आ, मतलब कोई ऐसे बोलने वाला भी नहीं, कोई कहने वाला भी नहीं, बस इतना ही है।
कोई भी आदमी अपना वतन को छोड़ना नहीं चाहता है, कहीं का भी हो, कहाँ का भी हो, अगर वहाँ सुकून है, अपना वतन सबको प्यारा होता है। लेकिन हम कुछ मजबूरी की वजह से बर्मा इंडिया में आए हैं। हम आते हुए में हमें बांग्लादेश भी मिला है, लेकिन हमने अच्छा इंडिया का सुना है। इंडिया है ना, सब सब आदमी को एक ही नज़र से देखते हैं, ये सोच के आए थे, तो वो चीज़ हमें मिल नहीं रहा। 2012 से आए थे, वो उस टाइम तक कोई भेदभाव नहीं था, कोई ऐसा नहीं करता था रोहिंग्या को भेज देंगे। तो जो उम्मीद लेके आए थे वही उम्मीद 2000 अभी 21 तक मिला था। अब से हमारे ऊपर हमें भगाने के लिए बात कर रहे हैं। वहाँ पर बर्मा में अभी आग जल रहा है,
हमारा पास हस्बैंड भी नहीं है, हमारा छोटा छोटा बच्चा है, ऐसा हालत होगा हम कहाँ जाऊँगी, कहाँ ले जा रही है। तो ऐसे परेशानी में फ़िलहाल हम बहुत सोचता है, लेकिन सोचने में क्या है, शौहर ऐसे करे फिर हम कहाँ जाएंगे। तो सब ऐसे डर के रह रही है, यहाँ डर के वजह से सबको परेशान है, यहाँ का हालत बहुत बुरा है।
आप भी समझ सकते हो, आप भी तो पता रखते हो देश का। तो वहाँ पर लोगों को इतना मार रहे हैं कि यहाँ पर आपके यहाँ पर प्रोटेस्ट हो रहा है, वहाँ पर बीमारी से भी आदमी मर रहा है, तो उसके लिए सब लोग अफसोस कर रहे हैं। वहाँ पर है ना, जीता जागता गोली मार रहा है सामने सामने, बहुत सारे आदमी मार दिया अभी भी। तो ऐसे जलते हुए आग में हमें बर्मा में भी कैसे भेजते हैं। हम अगर बर्मा शांति हो जाएगा ना, हम अपना आप चले जाएंगे, आप लोगों को कहने की ज़रूरत नहीं है, हम चले जाएंगे। हम अपने कोई भी वतन छोड़ना नहीं चाहता, हमने मजबूरी में छोड़ा है वतन को।
केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज बुधवार 7 अप्रैल को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में पिछले 24 घंटों में कोरोना के फिर से रिकॉर्ड 1,15,736 नए मामले दर्ज किए गए और 630 मरीजों की मौत हुई। कोरोना के इकहत्तर फीसदी से ज़्यादा नए मामले सिर्फ 5 राज्यों में दर्ज किए गए हैं, जिनमें से महाराष्ट्र में 24 घंटों में पचपन हज़ार चार सौ उनहत्तर नए मामले, छत्तीसगढ़ में 9,921, कर्नाटक में 6,150, उत्तर प्रदेश में पाँच हज़ार आठ।
और दिल्ली में इक्यावन सौ मामले दर्ज किए गए। हालांकि इसी बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित उनसठ हज़ार आठ सौ छप्पन मरीजों को ठीक किया गया है और एक्टिव मामलों में आज फिर से पचपन हज़ार दो सौ पचास मामलों की बढ़ोतरी हुई है। देश में अब कुल मामलों की संख्या बढ़कर एक करोड़ अट्ठाईस लाख एक हज़ार सात सौ पिचासी हो गई है, जिनमें से एक लाख छियासठ हज़ार एक सौ सतहत्तर लोग अपनी जान गंवा चुके हैं। देश में रिकवरी रेट घटकर बानवे दशमलव एक एक फीसदी हो गया है, यानी कुल मरीजों में से एक करोड़ सत्रह लाख बानवे हज़ार एक सौ पैंतीस मरीजों को ठीक किया जा चुका है और एक्टिव मामलों की संख्या बढ़कर छः दशमलव पाँच आठ फीसदी यानी आठ लाख तिरालीस हज़ार चार सौ तिहत्तर हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताज़ा जानकारी के अनुसार देश में अब तक कोरोना वैक्सीन की आठ करोड़ सत्तर लाख सतहत्तर हज़ार चार सौ चौहत्तर डोज दी जा चुकी है, जिनमें से तैंतीस लाख सैंतीस हज़ार छः सौ एक वैक्सीन की डोज पिछले चौबीस घंटों में दी गई है। आईसीएमआर द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार अब तक पच्चीस करोड़ चौदह लाख उनतालीस हज़ार पाँच सौ अट्ठानवे कोरोना के सैंपल्स की जांच की जा चुकी है, जिनमें से बारह लाख आठ हज़ार तीन सौ उनतीस सैंपल्स की जांच बीते चौबीस घंटों में हुई है। आज के डेली राउंडअप में बस इतना ही। हमारी खबरों को और विस्तार से पढ़ने के लिए आप हमारी हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट पर जा सकते हैं। साथ ही हमें ट्विटर, इंस्टाग्राम और फेसबुक पर भी फॉलो करें। न्यूज़ क्लिक देखने के लिए शुक्रिया।